नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary और आप देख रहे हैं कि मुंबई से जाने माने पत्रकार, मार्मिक के पूर्व संपादक, लेखक Bhau Torsekar मेरे साथ जुड़ गए हैं। भाऊ प्रणाम। भाऊ, क्या हो रहा है उत्तराखंड, कर्नाटक और अब गुजरात? धड़ाधड़ मुख्यमंत्री बदल रही है भारतीय जनता पार्टी। मुख्यमंत्रियों की अक्षमता, स्थानीय राजनीतिक परिस्थितियां, सामाजिक समीकरणों का दबाव या कुछ और?
नहीं, मैं, मैं एक मानता हूं कि ये तो होना चाहिए। देखिए, एक बात होती है कि कोई जो अच्छा नेता होता है तो वो पार्टी को आगे लेकर जाता है। वो सीनियर है इसलिए कुछ होता नहीं है, सीनियर होने से कुछ होता नहीं है, या ज्यादा से ज्यादा बार एमएलए करके चुनकर आया है, ये बात होती नहीं। कभी-कभी क्या होता है कि, अ, आपको जनमानस तो एक बात होती है, लोकशाही डेमोक्रेसी में सबसे बड़ी बात तो जनमानस होती है, पब्लिक परसेप्शन होती है, और उसमें, अ, लीडरशिप का चेंज होना भी जरूरी है, वरना एक तो लीडर ऐसा होना चाहिए। देखिए, केशुभाई तो सबसे बड़े नेता थे गुजरात के, वही चीफ मिनिस्टर बने, उनके बारे में कुछ नाराजी थी तो शंकर सिंह वाघेला ने ब-, बगावत की थी। उसके बाद, अ, दो तीन मिनिस्टर और बन गए थे। शक-, शंकर सिंह वाघेला टूटे, उन्होंने अलग पार्टी बनाई, कांग्रेस से मिलकर सरकार बनाई, वो चल कांग्रेस ने चलने नहीं दी। फिर चुनाव हो गए, फिर बीजेपी जीत गई, फिर केशुभाई चीफ मिनिस्टर बने थे और उसके बाद ही, अ, नरेंद्र मोदी को लाकर बिठा दिया। तो नरेंद्र मोदी बिल्कुल नया चेहरा था, उनको तो कुछ चुनाव लड़ने का तक एक्सपीरियंस नहीं था, लेकिन जो बन गए तो उन्होंने जिस ढंग से पार्टी और सरकार दोनों संभाल कर दिखाया, तो वो जरूरी होता है किसी भी लीडर से। वो सिर्फ गुजरात के लिए चीफ मिनिस्टर बने ऐसा नहीं, तो मान लो कि बीजेपी के लिए उद्धारक बन गए, यानी जो बीजेपी वाजपेयी आडवाणी ने, अ, अ, बड़ी सबसे पार्टी बना दी थी, उसको मेजोरिटी पार्टी बना दिया। तो जो लीडर होता है वैसे, और यही तो रोना था कि ये वा-, क्या आडवाणी को कीमत नहीं दे रहे, आडवाणी का रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, लेकिन आडवाणी का रिस्पेक्ट करने के लिए पार्टी डूबा है क्या, ये भी सोचना पड़ता है। आप अगर पार्टी में हो तो नेता पार्टी से बड़ा होता है। अगर पार्टी और नेता साथ साथ बड़े नहीं होंगे तो नेता बड़े हो जाते हैं और पार्टी खत्म हो जाते हैं। जैसे ना इंदिरा जी के बारे में देखा, लेकिन इंदिरा जी तो खुद, अ, से क्या बोलते कर्तबगार थी, उतनी तो सोनिया नहीं थी, लेकिन ये लोग सोनिया के सामने भी इंदिरा जैसे ही झुकते गए और कांग्रेस पार्टी खत्म होते गए। अच्छा, सोनिया से भी दुबले थे केसरी, केसरी और नरसिंह राव, लेकिन वो इतने बड़े नेता हो गए कि पार्टी छोटे होते गई। तो आज बोला जाएगा कि देखो शाह और मोदी अपनी मुट्ठी में सब रखना चाहते, नहीं रखना चाहते, यही तो फर्क है। हमें हमें समझना चाहिए, हमें ये समझना चाहिए, अगर हम एनालिसिस कर रहे हैं तो ये मानते हैं कि जो बड़े नेता है वो है। इन्होंने देखिए येदियुरप्पा तो वो पार्टी नहीं संभाल पा रहे थे ना, इसके पहले भी उनके खिलाफ बगावत हुई थी, उन्होंने अलग होकर उनको पार्टी बनानी पड़ी, फिर उनको चीफ मिनिस्टर बनाया गया, उसके बाद भी पार्टी में वो एकजुट नहीं ला सके। तो इसलिए पार्टी में अच्छा नेता मिलने तक ये उथल पुथल होनी भी चाहिए, मुझे वो गलत नहीं लगता। और मोदी एक ट्राई कर रहे कि खुद भाई और चार पांच साल में उनको निकलना है तो किसी अच्छे नेताओं के हाथ में पार्टी सौंप कर उनको रिजाइन होना पड़ेगा, अलग होना पड़ेगा। तो जैसे हमने देखा, अभी देखो राजस्थान में वसुंधरा राजे को वाजपेयी के जमाने में बुलाया गया, लाया गया लीडर, लेकिन वो भी वहां की पार्टी मुट्ठी भी नहीं रख सक पाई है, ना तो दूसरा नेता बनने पाया पाया है। हाँ, शिवराज सिंह ने कुछ अच्छी लीडरशिप करके दिखाई, रमन सिंह ने कुछ करके दिखाया, लेकिन उसके आगे निकलना जो चाहिए था वो निकल नहीं पाए। असल में एक बात होती है, मैंने जो पढ़ा है उसमें जो आईबीएम के मालिक थे वो तो असल में इंजीनियर भी नहीं थे, लेकिन उन्होंने कंप्यूटर बनाया, उनकी स्लोगन थी थिंक। और उसके कंपनी के जो बड़े, उनका नाम मैं भूल गया अभी, तो वो इंटरव्यू बड़े लोगों के लेते थे कंपनी में लाने के लिए, तो आखिर सवाल वो पूछते थे क्या मुझे हटाकर कंपनी कैप्चर करोगे? अगर ना जवाब दिया तो उसको नापास कर देते थे। यानी तुम्हारी जिद इतनी होनी चाहिए कि तुम ही कंपनी के प्रमुख बन जाओ। अगर इस ढंग से कोई काम नहीं कर रहा है तो वो पार्टी आगे नहीं ले जा रहा है, वो अपनी कुर्सी बचाने की कोशिश कर रहा है, और ऐसे नेता पार्टी के लिए काम के नहीं होते, ये भी हमें समझना चाहिए।
पर भाऊ, लोगों का कहना है कि बतौर प्रधानमंत्री पहले पांच साल जो नरेंद्र मोदी के रहे उसमें उन्होंने एक भी मुख्यमंत्री नहीं बदला, जबकि उस समय ये कहा जा रहा था कि भाई झारखंड के मुख्यमंत्री को अगर आप नहीं बदलेंगे, राजस्थान की मुख्यमंत्री को नहीं बदलेंगे, तो एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर जो है वो दोनों ही राज्यों में सिर चढ़ करके बोल रहा है।
और हम जानते हैं कि छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश तो सीधे सीधे इसलिए हारे थे क्योंकि वहाँ पंद्रह साल से लगातार डॉक्टर रमन सिंह और शिवराज चौहान मुख्यमंत्री बन चले आ रहे थे। तो उस कार्यकाल में इन्होंने किसी को नहीं छेड़ा, जबकि चाहते तो उस एंटी इनकम्बेंसी को कम कर सकते थे मुख्यमंत्रियों को रिप्लेस करके। इस बार ऐसा क्या है कि कोई रिस्क नहीं ले रहे हैं? 2018 में जो कुछ हुआ था शायद उसको रिपीट नहीं करना चाहते हैं किसी राज्य में।
नहीं, बिल्कुल है। देखो, अब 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 बात ऐसी होती है कि आप, हम ये करें तो भी गलत है, वो करे तो भी गलत है, तो उस वक्त नहीं किया इसलिए हार गए बोलेंगे, और आज वही गलती दोबारा ना होनी चाहिए, ऐसा कुछ कर रहे तो बोल रहे कि ये ये कर रहे, ऐसी नहीं बात होती है। अनुभव से सीखना जरूरी होता है। अगर पहली पांच साल में ये नहीं किया है तो वो गलती उन्होंने महसूस की है, इसलिए बदला जा रहा है, इसीलिए बदला जा रहा है ना। अगर नहीं बदले तो बोलेगा हाँ वही तो गलती रिपीट हो गई। तो जो जो टीकाकार होते हैं, विश्लेषक होते हैं, उनको भी समझना चाहिए कि भैया हम बोल रहे हैं तो हम दोनों तरफ से नहीं बोल सकते। अगर पिछले वक्त इसकी गलती है तो हमको ये उस इस वक्त गलती सुधार रहे हैं ये मानना पड़ेगा। और ये मेरा ख्याल है जब अहमदाबाद में अहमदाबाद कारपोरेशन का चुनाव था उस वक्त भी मेरा ख्याल है दस साल पहले की बात है, तो इन्होंने पूरा का पूरा सब कारपोरेटर, एक भी वो कारपोरेटर नहीं रखा, सबके सब नए चेहरे लाए और फिर से जीत गए। तो बहुत सारी बार एक बा, बात और होती है कि जो लोकल एमएलए होता है उसके खिलाफ भी एंटी इनकम्बेंसी होती है। आपको याद होगा कि पिछले चुनाव में राजस्थान में बोला जाता था कि मोदी तुझसे बैर नहीं, वसुंधरा तेरी खैर नहीं। इसका मतलब लोकल एंटी इनकम्बेंसी थी। और दो साल अपने कुछ महीने बाद जो पार्लियामेंट का चुनाव हुआ, फिर से 25 के 25 सीट जीत लिए थे, तो वो लोकल एंटी इनकम्बेंसी थी, लोकल। तो वो दुरुस्त करना ही जरूरी होता है, क्योंकि अगर आप पार्टी और गवर्नमेंट में बैठकर दोनों संभाल नहीं पा रहे हैं तो पार्टी को प्रेफरेंस देना पड़ता है और नेता को हटाना पड़ता है।